क्या आप जानते हैं दुनिया का सबसे बड़ा तथा रहस्यमयी जंगल अमेजन जंगल है? इस जंगल की खोज 11,200 वर्ष पहले हुई थी। जंगल का नाम अमेजन जंगल एक स्पेनिश खोजकर्ता फ्रांसिस्को ओरेलाना की देन है। यह जंगल 55 लाख वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। इस जंगल के बारे में कहा जाता है कि अगर ये कोई देश होता तो यह दुनिया का नवा सबसे बड़ा देश होता। ये नौ देशों ब्राज़ील, पेरू, कोलंबिया तथा Ecuador, Guyana, Venezuela, Bolivia, Suriname तथा फ्रेंच गुयाना से होकर गुजरता है। दुनिया की 20 प्रतिशत ऑक्सीजन इसी जंगल से आती है, इसीलिए इसे पृथ्वी का फेफड़ा भी कहते हैं। इस जंगल में आम इंसानों का जाना खतरे से खाली नहीं है, क्योंकि इस जंगल में रहने वाले आदिवासी इंसानों को मारकर खा जाते हैं और अगर कहीं वहाँ से बच भी गए तो खतरनाक जानवर मार डालते हैं। इस जंगल में 400 से ज़्यादा आदिम जनजातियाँ रहती हैं और उनमें से कुछ का तो बाहरी दुनिया से कोई संबंध नहीं है। यह जंगल जैव विविधताओं का भंडार है तथा ये खतरनाक जानवरों के लिए भी जाना जाता है। यहाँ 390 अरब पेड़, जिसमें 16,000 से अधिक पेड़ों की प्रजातियाँ हैं। इस जंगल के पेड़ इतने बड़े तथा घने हैं कि सूर्य की रोशनी भी जमीन तक नहीं पहुँच पाती। पेड़ों की शाखाएँ तथा पत्तियों की मोटाई के कारण जंगल इतना घना है कि बारिश के समय बारिश के पानी को जमीन तक पहुँचने में 10 मिनट का समय लगता है। यहाँ पर 3000 से ज़्यादा मकड़ियों की प्रजाति पाई जाती हैं। इनमें ज़्यादातर मकड़ियाँ जहरीली ही होती हैं। यहाँ की एक टारांटुला नामक मकड़ी इतनी खतरनाक होती है कि उसके बाल अगर हमारी आँखों में पड़ जाएं तो वो आँखों को शीशे की तरह फोड़ देती हैं। यहाँ की बुलेट चींटियाँ भी बहुत खतरनाक होती हैं। इनके काटने से असहनीय दर्द होता है। इनका डंक जहर की तरह काम करता है। यहाँ पर सौ प्रकार की जहरीले मेढक पाए जाते हैं। ये छोटे तथा सुनहरे व चटक रंग के सुंदर से होते हैं। इनमें दस लोगों को मारने लायक जहर होता है। इस जंगल में जगुआर भी होते हैं। यह तेंदुए की एक प्रजाति है। यह शांति से इंसानों तथा जानवरों पर हमला करते हैं।
यह जंगल लगभग एक तिहाई पक्षियों का घर है, जिसमें हार्पी ईगल नामक पक्षी बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। इस पक्षी के पंखों की लंबाई सात दशमलव पाँच फीट तथा वज़न छः से सात किलो तक का होता है। ये अपने वज़न के दुगनी वजनी शिकार को अपने पंजे में दबाकर उड़ सकता है। इस जंगल में एक ऐसी नदी है जिसे Boiling river भी कहते हैं। इस नदी का नाम सनय टिम्पी साका है। इस नदी की खोज आद्रेस रूजो नामक एक वैज्ञानिक ने 2011 में की थी। इस Boiling river का पानी 110 डिग्री सेंटीग्रेड से भी ज़्यादा गर्म है। इसकी लंबाई 6.4 किलोमीटर, चौड़ाई बयासी फीट तथा गहराई 20 फीट है। यदि कोई जीव इस नदी में धोखे से घिर भी जाए तो उसकी मृत्यु निश्चित है, हो ही जाती है। ठंड के समय में इस नदी के आसपास इसके गर्म पानी की भाप उड़ती दिखाई देती है। यहाँ तक कि इसके आसपास कोई सक्रिय ज्वालामुखी नहीं है। वैज्ञानिक इस Boiling river को थर्मल रिवर भी कहते हैं। अमेजन जंगल के बीच से अमेजन नदी गुजरती है। ये नदी कई सारे जल मार्गों का नेटवर्क है। ये नील नदी के बाद दुनिया की दूसरी सबसे लंबी नदी है। आयतन के हिसाब से यह विश्व की सबसे बड़ी व लंबाई के हिसाब से ये दूसरी नदी है। यह ब्राज़ील, पेरू, बोलिविया, कोलंबिया तथा इक्वाडोर से होकर बहती है। इस नदी की लंबाई चौंसठ किलोमीटर तथा गहराई 100 मीटर है। इस नदी में 1100 से भी ज़्यादा सहायक नदियों का पानी आकर मिलता है। दुनिया का 20 प्रतिशत पानी, ताज़ा पानी केवल अमेजन नदी में ही पाया जाता है। ये नदी बारिश के समय एक भयानक रूप ले लेती है। कहीं कहीं पर ये 190 किलोमीटर तक चौड़ी हो जाती है। यह नदी इतनी बड़ी होने के बावजूद भी इस पर कोई पुल या ब्रिज नहीं है। इस नदी में पाँच हज़ार से भी ज़्यादा मछलियों की प्रजातियाँ पाई जाती हैं। इस नदी में इलेक्ट्रिक ईल भी पाई जाती है, जिसके शरीर से 800 वोल्ट्स तक की बिजली का झटका लगता है। दुनिया की सबसे खतरनाक मछली पिरान्हा फ़िश है। ये अपने नुकीले दांतों से अपने शिकार को आसानी से चीर डालती है। इस नदी में दुनिया का सबसे बड़ा तथा खतरनाक सांप एनाकोंडा आसानी से दिख जाएगा।
अमेजन जंगल में 30 से 40 फीट लंबे एनाकोंडा पाए जाते हैं, जो बकरी तथा भेड़ को आसानी से निगल सकते हैं। काला कमैन मगरमच्छ परिवार का सबसे बड़ा सदस्य है तथा अमेजन नदी बेसिन में सबसे बड़ा शिकारी भी है। इसकी लंबाई लगभग चार मीटर है।